हेलो दोस्तों आप सबका फिर से एक वर स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल मैंत मस्ती पर और दोस्तों मैं हूँ बीपिन यादव दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ क्वाडिलेटरल के पार्ट टू में और पार्ट टू में आप 10 नमर कोस्चन से आगे आपने देखा भी है दोस्तों आप लोग का धेर सरा प्यार मिला है बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग को और ऐसे ही सभी भाई वहन जुडते जाए और वीडियो को देखिए मेरा हमेशा से प्रयास रहा मैंने पीछे भी आपको बता है हर बार कि मैं आपको मैं पूरी त बात आपको बता दूँ जल्दी से कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब बटन जो आपने वीडियो चालू किया उसके लीचे लाल कलर में सब्सक्राइब वर्टन होगा उसको दबाएए और बगल में बेल आइकन होग उसको भी दवाना जरूरी है दोस्तों अब देखे इस से फायदा क्या होगा आपका नुक्सान कुछ नहीं है फायदा ये होगा कि अब तक मैंने जितने भी वीडियो अपलोड किये वो सारे वीडियो आप देख पाएंगे सभी का नोटिपिकेशन आपको मिल जाएगा और आ आपको चैनल सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी है और हमारे वीडियो पसांद आता है तो लाइक कीजिए पसंद नहीं आते हैं तो डिसलाइक कीजिए आए दोस्तों आज सभी भाई वहन के लिए मैं फिर से पार्ट टू में पार्टि लेटरल के बारे में आज बताने ज कुशन है कि एक आयत की लंबाई 30 सेंटीमीटर और उसका छेत्रफल 720 बर्ग सेंटीमीटर है यादि उस आयत का छेत्रफल उसकी केवल लंबाई बढ़ाकर मूल छेत्रफल का एक पुर्णाय के गवर्टा चार गुना कर दिया जाए तो उसका नया परिमात कितना होगा दोस इस सवाल में कहा जाता है किसी आयत की लंबाई 30 सेंटीमीटर है और उसका छेत्रफल 720 बर्ग सेंटीमीटर है मित्रों आयत का छेत्रफल होता है लंबाई बुने चवड़ाए अगर आपने मेरा बेसिक कलास यानि थियोरी कलास आपने एक वाडिलेटरल का नहीं देखा है चत्रफज का तो सबसे पहले आप थियोरी कलास देखिए उसके बाद पार्ट वन देखिएगा उसके बाद पार्ट नुपर आ ही अगा मित्रों तोस्के आले नहीं等 कुए अगर डेंबे खाग दे देंगे तो देखें लंबाई सीनल कट कट ग Leon zil cutbr Underwater नि Swope ya चाह जाने में लंभाई से भाग दिया जाएं तो चराई होगा और चाही से भाग दें 69 pasture कु साथ evaluate निकल तो में से ने से इस प्रसमेर्व देखी है कु हुआ है कि सेंटीमीटर चोड़ाई हमें निकल जागा क्योंकि छेत्रफल भी पता है साथ सो बीस छेत्रफल में लंबाई से भाग देने पर चोड़ाई हो जाएगा लंबाई को एलसे भी लिखते हैं चोड़ाई दीव रेथ जीरो से जीरो कट गया तीन से गटा चोविस वा है कि उसकी केवल लंबाई बढ़ा कर मुल छेत्रफल का एक पुर्णा के कवटा चारगुना कर दिया गया एक पुर्णा के कवटा चारगुना कर दिया गया दोस्तों अगर आयत के किसी एक भूजा को इस्थिर रखकर दूसरे भूजा को अगर दुगना कर दीजिएगा त दोस्तों अगर सोचिए कहता है कि आयत के चौडाई को इस्थी रखकर लंबाई तीन गुना कर दिया जाए तो छेत्रफल तीन गुना ही हो जाएगा अगर कहें कि आयत के चौडाई को इस्थी रखकर छेत्रफल हो गया है तीन गुना तो बताइए लंबाई कैं गुना किया या होगा तो तीन गुना चुकि लंबाई जय गुना करिएगा उतना ही गुना छित्रफल होजाएगा इसका सीधां मतलब है कि छित्रफल भी जीतना गुना हो जागा लंबाई भी उतना गुना बढ़ जाएगा अगर एक भुजा को इस्तिर रख कर दूसरे में काम किया जाए तो तो आये विद्रो अब यही बात समझना है कहता है कि उस गुना दिया गया है इसलिए हुआ है बोलादी गया सवाल में तो लंबाई को भी किया होगा पांच बटा चार्गूना इसलिए छेत्र फल हो गया पांच बट्टा चारगुना यानि दोस्तों नया लंबाई जो हो जाएगा नया लंबाई नया लंबाई हो जाएगा पहले वाले लंबाई का पांच बट्टा चारगुना पहले वाले लंबाई तीस है 30 का 5 बट्टा 4 गुना, 4 का अधा 2, 30 का अधा 2, 15, 15 पचे 75 बट्टा 2, तो नया पडिमाप पूछ रहा है, नया पडिमाप कितना होगा, तो नया पडिमाप, आयत की लंबाई, चोड़ाई पता है, तो पडिमाप निकालने के लिए 2 इंटू लंबाई पलस चोड़ाई, तो दो नोया-वला, लंबाई कितना, 75 बट्टा 2, लंबाई आप पलस चोड़ाई, चोड़ाई का मतलब जो पहले, चोड़ाई है, क्योंकि चो पहले था, वही अभी भी है, चोड़ाई को स्थिर रखा गया था, लंबाई 75 बट्टा 2 का मतलब सारे 70 हो गया, देखिये पहले 30 से था अब हो गया सारे से तो टू इंटू लंबाई पलस चोड़ाई मैंने इस दोनों में गुना होगा तो दू से पच्छतर बटा दू में गुना करिए गया तो दू से दू कट जागा तो पच्छतर हो गया पलस दू से 24 दूना 48 तब को जोड़ेंगे 123 तो 123 सेंटीमीटर ह आईए आगे बढ़ते हैं मांतर चतरभुज की दो असन भुजाओं की लंबाई 15 सेंटीमीटर और 18 सेंटीमीटर है यादि दो छोटी भुजाओं के बीच की दूरी 12 सेंटीमीटर है तो बड़ी भुजाओं के बीच की दूरी है दोस्तों मैंने बताया था थियोड़ी में कि अगर कोई आयत रहता है इस आयत को अगर पकड़के ऐसे खीच दीजिएगा तो वो कैसा बन जाएगा ज़रा देखिए वो बन जाएगा जैसे माल लिजे यह लंबाई है समांतर चतर बुझके और यह चौड़ा है तो यह ऐसा हो जाएगा अब ध्यान दीजिए आमने सामन और ही जोटी बुझा के बीच की दूरी 12 संटीमिट तो यह देखें छोटी मुझा यह यह वला ऑर यह वला है छोटी भुझा इसके बीच की दूरी दिया लासे अ कुलштंट में के अगड verme डालनेgers तो ऐसे आया जो नंबे टिगरी काकोन बना दे अहां देखिए कि ऑफ सोटम कषोती गूजा कितना है कि पंदरव और बड़ी गूजा पता है कितना अठारा्व अगयर ये पंदरह सेर्टा है और इस पर यह लंब पता है जो बला है छोटी पुझा के बीच की दूरी 12 संटीमिटर कि दूरी 12 संटीमिटर हुए तो यह हुआ अधार और यह उधार। आप इसमें कह सकते हैं कि 15 गूने बाड़ा यह अधार और यह उचा यह 15 Лю तो यह देखे यह दो बड़ी भुजा है यह दो बड़ी भुजा के बीच की दूरी यह बला हो गया तो यह भी हो जागा आपका कितना मतलब यह अठारा और गुने एच यह लम हो गया इधर से तो अधहार गुने उचाई छेत्रफल और यह अधहार गुने उचाई छेत्रफल दोनों एक की ही चतरभुज का छेत्रफल इसलिए आपस मी बड़ागा अब क्या होगा शोग दूना बारा शोग से काटिए शोग दूना दस यानि दस हो या हाइट यह बला दो अपसन भी तो आई नेक्स्ट देखते हैं तो देखिए इस प्रस्ण को एक कमड़े के फर्स की लंबाई उसकी चड़ाई से 20 मीटर अधिक है उसके फर्स का छेत्रफल तब भी अपड़िवर्तित रहता है जब लंबाई 10 मीटर परहा दी जाती है तदनुसर फर्स का छेत्रफल कितना होगा बर्ग मीटर में दोस्तों इस प्रस्ण में कहा जाता है कि एक कमड़े की जो लंबाई है चड़ाई से 20 मीटर अधिक है और कहता है कि इसका छेत्रफल तब भी अपड़िवर्तित रहता है मने छेत्रफल में कोई परभाव नहीं परता है पहले जितना था उतना अवी भी छेत्रफल लाता है ऐसा तब होता है जब सवाल कहता है कि लंबाई 10 मीटर कम कर दिया जाए मतलब पहले जो लंबाई था उससे लंबाई अब 10 मीटर कम कर दिया जाएगा और चवड़ाई जो है 5 मीटर बढ़ा दिया जाता है पहले से लंबाई तो घटाया गया लेकिन चवड़ाई अभी भी बढ़ाया गया इसलिए कहता है कि छेतरफल अभी भी उतना ही है जितना पहले थी तो आईए यानि कि दोनों बार छेतरफल निकाल के आपस में बढ़ाबर करेगे क्योंकि सवाल बोला है कि पहले इतना ही छेतरफल अभी भी है तो आईए दोस्तों अगर पहले लंबाई रहा होगा अचा लंबाई 20 मीटर जादा है चोड़ाई से तो चोड़ाई जितना होगा उसे 20 जादा होगा लंबाई तो चोड़ाई अगर एक्स मान लिया तो लंबाई हो गया X पलस 20 और आजाई हो बाद में क्या बोलता है कि ये लंबाई और चोड़ाई देखे क्या कह रहा है सवाल कहता है कि लंबाई को पहले से सवाल कह रहा है कि जब लंबाई 10 मीटर कम कर दी जाती है मानि लंबाई पहले एकादाती जндेये गाँ तो एकाद बढ़े शोड़ा ईका चेतरफल्य प्लस पांट और कहा दिया आए कि दोनों बार छेत्रफल बड़ाबर ही है क्योंकि बुला है कि छेत्रफल और डिए रहता है मतलब 3 यह दोनों गुना कि इधर का चेत्रफल दोनों चेत्रफल आपस में पड़ा तो तो यहां कुछ सोच लिजिए ऐसा रखना है कि इक्वर्व से अगर माली चीट पांच रखते तो पांच यहां ही हो 25 25 25 इधर देखते यह पांच हो जाएगा पांच रखने से कि और यह पहल प्रमुन इधर हो रखने से ऐड़ तथ अगर दस रखते एक से जगाँ सिसके जागा दा 10 5 15 15 दुना 30 ये 300 इधर भी 300 उधर भी तो ये इक्वेल हो गया मतलब X का भेलू 10 जो है कान कर रहा है X का भेलू 10 सही है X का भेलू 10 ले लेते हैं और X का भेलू 10 लेने का मतलब हुगा कि चवडाई आपको 10 पता हो गया तो बताइए लंबाई कितना हो गया 20 आदोस तो लंबाई 30 आचवडाई 10 तो छेतर फल पुछता है 30 तीस दहाई 300 बर्ग मीटर आपसंसी एंसर हो गया दोस्तों तो आए ऐसे आप इसको हल करके आगे भी काम कर सकते हैं तो थोड़ा ज़्यादा तो दोस्तों एक काम कर लिजेगा आप जब वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो जब चल रहा है तो आप देखे एक बार किलिक कीजिए कहीं वीडियो पर उसके बाद ये तीन को ड़ट बाला उपर में आगा उसको एक बार किलिक करना है तो फिर आपको नीचे लिखा जागा दूसो चालीस पी तो इस तरह से आप तीनसो साथ पी कर देंगे तो पिक्चर क्वालिटी बहुत अच्छा ने लगेगा तो यह अगर आपको प्राब्लम हो रहा होगा जो हमारे नए भीवर होंगे तो उनको अगर प्राब्लम होता है तो वो ठीक कर ले आईए दोस्तो एक बात और अगर आपको इस टॉपिक में समझ में नहीं आ रहा होगा तो आप सबसे पहले हमारा थियोरी कलास ही करेंगे मैं बार-बार काता हूं कि पहले थियोरी कलास करें किसी दी चेप्टर का उसके बाद आप पार्ट वन पार्ट टू ऐसे करें कलास तो आईए भी तुर आगर गरते हैं किसी बर्ग के बीकर्ण पड़े एक संभाहु तिर सब्सक्राइब आईए तिर्भुज के बारे में पीछे पढ़ा चुका हूं तो सवाल है किसी बर्ग के बीकर्ण पर एक संभाहु तिर्भुज बनाया गया है बर्ग के छेत्रफल के साथ तिर्भुज के छेत्रफल का नवबात क्या होगा किसी बर्ग के बीकर्ण पर संभ संभाहुतिर्भुज बनाने का मतलब यहीं संभाहुतिर्भुज बनाने का यहीं मतलब है दोस्तों कि जितना बड़ा विकर्ण होगा उतना बड़ा इसकी भूजा होगी संभाहुतिर्भुज यह मतलब पूज़ा इस्क्वाइर यह रूटट भुर्ट फोड़ और धेरेक स्क्वाइर है रूट दू-कस होगा तो दू ही तो दू ही होजाएगा और नहीं जयादा उप्षण से अंज़र चाहिए तो में फिर कहता हूं कि मैने एक वीडियो भी अप्लोड किया कि मैथ को कहा से सूरू करना चाहिए तो उस वीडियो को जरूर देखिए गए आप कही मैं नहीं नहीं रहेगा यह आपकी के लिए मैंने बनाया है मेरा इसा कोई मौकसद नहीं है कि मैं मैध पढ़ाऊ और लोगों को समझ में नहीं आए सबसे पहले देख लेगे अगर मैध में ज्यादा प्रॉब्लम होता है तो सबसे पहले देखिएगा मैध कहां से सुरू करें उस वीडियो को देख लिजे सबसे पहले सब्सक्राइब की किजिएगा बेला इकन दवाईएगा उसके बाद वीडियो का सारे नोटिफिकेशन सेंटी मीटर त्रिजावाले विड्के चाप के आकार इसने के चाप में काता है कि चार्द काट के अलग कर लिए गए तो सेस बचेज्चे चेत्रफल कितना होगा परस्ण ऐसा है कि कोई बढ़ गए है और इस बर्ग की भूजा है चार सिंटीमीट्र भूजा कितनी हैli 88 तो ढूया को दोस्तों यौजा चार भोगे नहीं परतेक भूजा चार सिंटीमीटर होगी काया कि पर टेखोम में से चारो कोनों से कहता है सवाल कि चारो कोनों से 2 crime तिरी जान से पूरा चार है तो तो आधहतु होगा आधहतू होगा आधहतु होग अब अगर एसक देखे या च्छना में इस में काटा जाए यह से द deepest यह से यह को यांथ शर। की उश्य Miya मेदिटल करें करें है उसी तरह से यहां नहीं करें के दरबं वहां दो इधर व्या ध occur तो दोस्तों एक काम करते हैं इस पूरे बर्ग के छेत्रफल में से यह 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 निकाल दे तो हमारा यह वाला बच जाएगा और यह कैसे निकाले तो अब जड़ा देखिए सिंपल सावाद माल लीजे कोई बिर्त है यह बिर्त है और एक सीधी एक रेखा ऐसे ख़ड़ी होके काहने का मतलब नबबे दिग्री का कुन बनता है तो यह पूरे बिर्त का चौथाई भाग होता है और यह चारों मिलकर पूरा बिर्थ बनता है तो एक दू तीन चार अगर यह चारों को मिला दिया जातों एक बिर्थ हो जागा यानि बढ़क के रिया में से एक बिर्थ का एरिया हमें घटाना पड़ेगा तो पूरे बढ़क का एरिया कितना होगा बढ़क का एरिया भूजा ए आपको दोडो में बुला ही तो चाहले है सकते यानि सोड़ा माइनस और पाई तो दोस्तों यह चारगुने पाई है तो चारगुने पाई या पाई पाई पूने चाड़ एखी बाग है 16-4 पाई 16-4 पाई option B answer है वाई ये आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्न है यादी एक तार को बढ़गा कार मोर दिया जाए तो उस बर्ग का छेत्र फल कितने बढ़ एक बात समझना यह ज़रूरी है किसी तार को बढ़गा कार मोर जा रहा है यानि वह जो तार की लंबाइ होगी वही तो बढ़ग का पड़ी माप होगा जटा देखिए कैसे कोई तार को आपने अगर आएसे मोड़ा किसी तार को ऐसे मोड़ा ऐसे भुमाया तो यही तार जो यह जो लाइन में खीच रहा हूं यह तार को दर सारा है यहीं नहों गया परिमार्प बढ़क का तो अब आजाए उसके बाद यह कुछ एडिया बन जागा एडिया छेत्रफल वही बोला गया है तो इसका देखिए छेत्रफल एकासी बढ़क सेंटी मीटर हो गया इसका मतलब कि एक भुजा नौ का रहा होगा क्योंकि बढ़का छेत्रफल भुजा इसको रहोता है तो यहां एक आसी हुगा एक रहनु नौ हुगा तो दोस्तों आपको यह तो पता चल जागा कि अगर परि दोस्तों तार की लंबाई 36 सवाल का तार को अगर अर्धविर्था का मुर्दिया जाए तब उस अर्धविर्थ का छेतरपल कितना हो जाएगा और एक बात और समझें दोस्तों आर्धविर्था कार मुर्णे जैसे सोचके दenn की अगल यह पूरा विर्थ नहीं तो होता है पूरा विर्थ का मतलब क्या हुआ धूर पूरा मतलब यह वाला परीद कितना यही नहींतार के लंबाई में यह था मतलब वह जो 36 संटिमीटर लंबा तार था तर कहां से मैं ने ल तो यह जो तार जितनी लंबी होगी यानि जो पड़िमा पाया था 36 वह आई 36 यह भी रहेगा 36 यह तार की लंबाई होगा अगर ऐसे भी गुमाई दो तो दोस्तो एक बाद लेकिन हमको बिर्थ नहीं बनाना है मैं बता रहाँ कि अगर यह बिर्थ है तो बिर्थ का परीध ही क्या होता है तू पायार होता है दोस्तो आगे हम सर्कल पढ़ाएं विए उसमें भी बताएं विए आपको लेकिन चलिए आप समझ लिजी यह जो लंबाई होगा इसको काते टू पायार यही पड़ीदी अब बताए यह पूरा एक बार घूमने गा तब तो टू पायार और यह आधे रहे तब तब तो ए वो पायार तू पायार है और तो बचा सिर पायार तो यहां से यहां तक हुआ पायार लेकिन अब यह अर्धविर्त नहीं हुआ है दोस्तों अगर ऐसे मिला दीजेगा तब यह अर्धविर्त हुआ अब अर्धविर्त होने का मतलब इधारे वो त्रीचा और एक प्लस तू कह सकते हैं और पाई कामान कितना होता है दोस्तों देखिए बाइस बटा साथ होता है अब प्लस दू यह साथ दूना अब आप याद रखिए कि अर्ध बिर्त का परीधी होता है अर्ध बिर्त का परीधी या पडिमाप जो कहिए होता है अर्ग ने, चाटु स्थिस परटा साथ होता है कि कहता है सवाल कि एक बढगा का एक जाी पान को बढगाखा यह नौ चोग के कितना 36 तो 36 सेंटीमीटर हुगा तार की लंबाई और उसी को अर्धविर्थाकार मुर दिया जाएगा ऐसे मुर दिया जाएगा यह भी पूरा गुम के 36 नहीं रहेगा और यह लंबाई तो आर्गुने 36 बटा साथ होता है आर्गुने 36 बटा साथ होता अर्धविर्थ का परीधी क्या होता है आर्गुने 36 बटा साथ यह होगा यही तार की लंबाई जिस तार की लंबाई यह 36 है दोनों आपस में एक वर्भ यही परीधी बनेगा परीधी इतना है 36 से 36 कटा एक वर्मी आर बराबर साथ जब तिरिज स्कृण होता है बिर्त का च्यत्रफल पाई का मेलू रखतिया 22 वटता साथ परार अर्ए स्कृण मतलब आरफ भूने आर यनि-साथ गूने साथ से साथ तो 22 सते कितना 7, 2, 14, 7, 2, 14, 15, 15, 15, 15, 15 हो गया आप्शन टी आईए मित्रों इस परस्म में है कि एक आयत की भूजा का माप लेते समय उसकी एक भूजा पांच परतीसत अधीक माप लिजाती है और दूसरी दू परतीसत कम तो उसका छेत्र फल मापने में तुरूटी परतीसत होगा किसी आयत के एक भूजा को पांच परतीसत जादा माप लिया गया और एक भूजा को दो परतीसत कम माप लिया गया तो उसके छेत्र फल पर क्या परभाब बढ़ा यहीं पूछा जा रहा है मित्रों मैंने थियोरी कलास परहाया आप जरूर उसको एक बार देखिएग यह दूनु घटा दिया गया दूबर घटना हुआ ना लंबाई बढ़ादे चोड़ाई भी बढ़ादे दूबहटना हुआ चेतर फलबबब तो एवी फर्मूला एवी फर्मूला मैंने बताय था कि ए प्लस बी प्लस एवी बटा सव और हां बिर्धी रहेगा तो पलस कमी सब्सक्राइब तो माइनस मितरों 5 पर अदिस दिधतया यहां पांच पलस में रहेगा लेकिन आगे बोला गया दूब परती सबकाते यह दो माइनस अब यह दोनों गुना होगा तो 5-2 माइनस पांच बुने 2 बटा कितना है सो आप देखें दोस्तों पांच में से दो गया पांच में से दो गया तो 3 माइनस यह पांदूना 10 दस बटा है यह 100 यह 0 से 0 3 माइनस 0.11 एक कहिए चुकि आप 0 हटा यह गाते एक अंक बाद सम्लों तो 2.9 हो जाएगा ऑप्संसी दोस्तों 2.9 पलस में आया मतलब छेत्र फल 2.9 परतिसत बढ़ा आईए मित्रों अगर यह मा दोस्तों मैत उमीद करता हूं कि आपको समझ ने रहा होगा और देखिए अगर आप सोचते हैं कि हमको मैत नहीं आता है यह मूश्किल होता है दोस्तों यह सही बात है कल्चनाई सुरू में सब को होता है लेकिन कोसिस करने से ऐसा कोई भी समस्या नहीं है जिसका समाधान न ऊसलिगे तेरी हाड मीक्यों को मानव दूस्तों हम मानव है अवतार नहीं हैं कोसिस करकर के छिए और ऐसे हारने वाले जेए नहीं इनसान तब तक नहीं हरता है जब तक कि उसके अंदर उमीद वांख कि रहता है उमीद जिता रहता है इसलिए O